हाय फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूं मैं अपने यूट्यूब चैनल में। बिहार में जितने भी संविदा कर्मी हैं उनके लिए उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया था बिहार सरकार के द्वारा, ताकि संविदा कर्मियों को भी जो लाभ मिल रहा है बिहार में परमानेंट जॉब वालों को, अस्थायी नौकरी वालों को, वो लाभ आपका जो है संविदा कर्मी को भी मिल सके। तो उसी के लिए जो है उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया था, लेकिन बार बार जो है ये बढ़ाया जा रहा है और वो अभी तक जो है रिपोर्ट सौंप नहीं रहे हैं। तो फ्रेंड्स, उसके रिगार्डिंग में जो भी आता है अपडेट या न्यूज़ आता है निकल कर, तो सबसे पहले मैं लेकर के आता हूँ अपने वीडियो के माध्यम से, अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुँचाता हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोगों का बहुत सारा कमेंट आते रहता है कि सर उच्च स्तरीय समिति का क्या हुआ, जो कि 31 अगस्त लास्ट डेट था। तो मैंने एक वीडियो पहले भी अपलोड किया था कि डेट बढ़ा दिया गया है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स एक और आया है अपडेट, तो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि कार्यकाल बढ़ा है और उसमें क्या दिया गया है, इस बार क्या बोला गया है, कब तक देना है, सब कुछ इस वीडियो में आपको हम बताएंगे। तो वीडियो को फ्रेंड्स लास्ट तक पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। और फ्रेंड्स, आप चाहते हैं कि इस तरह के अपडेट आपको आगे भी मिलते रहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दबा दीजिए बेल आइकन, ताकि हमारी कोई भी वीडियो अपलोड हो तो आपको अपडेट सबसे पहले मिलते रहे। और फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए और इसको शेयर भी कीजिए ताकि जितने भी संविदा कर्मी हैं उन तक ये बात भी पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं और दिखाते हैं आपको अपडेट। उच्च स्तरीय समिति का कार्यकाल फिर बढ़ा, ये पटना की तरफ से आया है फ्रेंड्स अपडेट। संविदा कर्मियों की सेवा शर्त क्या होगी, इसकी अनुशंसा के लिए बनी उच्च स्तरीय समिति का कार्यकाल फिर बढ़ा दिया गया और अब यह समिति जो है नवंबर तक काम करेगी। और उच्च स्तरीय समिति का गठन अप्रैल 2015 में किया गया था, यानी 15 और 4 19, ठीक है फ्रेंड्स, यानी 4 साल से अधिक हो गया यहाँ पर, फिर भी इन लोगों ने अभी तक रिपोर्ट नहीं सौंपा। यहाँ पर इन लोगों का जो रवैया है बहुत ढुलमुल रवैया है, बहुत ही सुस्त रवैया है। अगर ये लोग चाहें तो ये लोग 2 से 3 महीने में रिपोर्ट अपना जमा कर सकते हैं, लेकिन ये लोग भी नहीं चाह रहे हैं, ना सरकार चाह रही है। सब दोस्तों यहाँ पर मिली भगत है। और यहाँ पर जो है अब नवंबर तक इसका जो है कार्यकाल बढ़ाया गया है और इसके बाद समिति का कार्यकाल कई बार बढ़ चुका है 15 के बाद। और पिछले साल इस समिति ने अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंपी थी, जिस पर सरकार निर्णय भी ले चुकी है। पर बेल्ट्रॉन द्वारा विभागों में नियुक्त डेटा एंट्री ऑपरेटर के अलावा कई बोर्ड और निगमों में कार्यरत संविदा कर्मियों की सेवा शर्त को लेकर कोई विचार नहीं हो पाया था। समिति फिलहाल इनकी सेवा शर्तों को लेकर विभागों से बात कर रही है और इसमें अभी वक्त लगने की संभावना और है, ठीक है, यानी इसमें अभी भी और वक्त लग सकता है, जिसे देखते हुए कार्यकाल नवंबर 2019 तक के लिए बढ़ा दिया गया है।
जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोग को जो सेवा शर्त बनना है, जो भी संविदा कर्मी जितने भी, चाहे वो बेल्ट्रॉन में हो या कोई बोर्ड में हो या कोई नगर निगम में हो, जो भी कार्यरत हैं संविदा पर, तो उनके लिए जो है उच्च स्तरीय समिति का जो गठन है जो किया गया है, उनका कार्यकाल नवम्बर 19 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, और उनको बोला गया है कि डेटा कर्मियों के लिए अनुशंसा पर अमल हो। यानी बिहार राज्य डेटा एंट्री ऑपरेटर संघ ने सरकार से अशोक चौधरी कमेटी की अनुशंसाओं को लागू करने की मांग की है। यानी जो अशोक चौधरी की कमेटी ने अनुशंसा किया था तो वही लागू करने का मांग किया है। कौन? डेटा एंट्री ऑपरेटर संघ बिहार राज्य ने। और संघ ने कहा कि सरकार द्वारा सिर्फ कमेटी का अवधि विस्तार करने और डेटा कर्मियों के लिए फैसला नहीं लेना निराशाजनक है। और संघ के प्रदेश अध्यक्ष अशोक कुमार यादव ने कहा कि जिस कमेटी का गठन 4 साल पूर्व सिर्फ 3 महीने के लिए किया गया था, वह अब पंचवर्षीय योजना के रूप में चल रही है और संविदा कर्मी की स्थिति यथावत बनी हुई है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जब ये कमेटी बनी थी, उच्च स्तरीय कमेटी सिर्फ 3 महीने के लिए बनी थी 2015 में, और यहाँ पर 4 साल से अधिक हो गया और ये 5वां साल होने वाला है, फिर भी अभी तक कोई भी यहाँ पर रिपोर्ट अभी तक तैयार नहीं किया गया। और आग्रह किया कि अवधि विस्तार के साथ कमेटी समय सीमा के अंदर सरकार को अपनी रिपोर्ट समर्पित करे। अब जवाबदेही सरकार की है कि वह कमेटी द्वारा सौंपी रिपोर्ट का अनुपालन कराए। यानी अगर सरकार चाहे तो उनको बाध्य करे कि आपको हर हाल में इसका रिपोर्ट देना है। तो सरकार भी यहाँ पर क्या है, सुस्त पड़ी हुई है, ढुलमुल रवैया है, सिर्फ अपना साल पार कर रहा है और यहाँ पर उच्च स्तरीय जो समिति है उनका कार्यकाल बार बार बढ़ा रहा है और कोई रिपोर्ट ये लोग भी नहीं सौंप रहे हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिए कि आप लोग भी यहाँ पर राय रखिए कि क्या आप लोग का राय है और आप लोग कहाँ कहाँ पर काम कर रहे हैं, ठीक है, ताकि आगे भी कोई अगर आए अपडेट तो आप लोग ज़रूर हमें बताइए कि आप लोग कहाँ पर किस डिस्ट्रिक्ट में किस पोस्ट पर काम कर रहे हैं, ताकि मुझे लगे कि इतने इतने पोस्ट पर आप लोग काम कर रहे हैं, ताकि आगे मैं इसके रिगार्डिंग में अपडेट लाता रहूँ। और फ्रेंड्स, बिहार का ये रवैया आप लोग इसके रिगार्डिंग में कमेंट ज़रूर कीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड्स, आगे भी आप चाहते हैं कि अपडेट मिलते रहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.